मेरा वर्डप्रेस के साथ तालुक कोई 12 साल पुराना है बात शुरू होई उस वक्त जब मैं युनिवस्टी में एक स्टूडेंट था और एक दिन मेरे एक दोस्ट जिनका नाम दानियाल है वो आए उन्हें ने का भई मैंने सुना है कि कुछ लोगों ने एक ही दिन में 40,000 रुपए के प्रोजेक्ट्स किये हैं और उसका आंसर उन्हें ने दिया कि कोई फ्रीलांसिंग नाम की कोई चीज है जिसको यूज करते हुए आप पैसे बना सकते हैं अब फ्रीलांसिंग होती क्या है कहां पे कर सकते हैं उसके लिए क्या क्या चीजें चाहिए होती हैं ये बिलकुल भी पता नहीं था फिर इसी तरह कुछ रिसर्च इंटरनेट पे की और कुछ दोस्तों से पूछा तो उसके जवाब मिला कि ओडेस्क नाम की एक साइट है या प्लेटफॉर्म है जहां पे दुनिया भर से लोग अपने प्रॉजेक्ट्स पोस्ट करते हैं तो ये जान लेने के बाद मैंने भी ओडेस्क पे अपना अकाउंट क्रियेट किया और डिफरेंट जॉब्स पे अपलाय करना शुरू कर दिया कुछ ही दिनों बाद मुझे एक प्रॉजेक्ट मिल भी गया लेकिन वो मैं प्रॉजेक्ट डिलिवर नहीं कर पाया और उसकी वज़ा ये थी कि मैं उस वक्त स्टूडेंट था उस वक्त मेरे प्रोग्रामिंग के स्किल जो है वो बिल्कुल ही बैसिक लेवल पे थे वो क्या कहते हैं बरोसा गालब खुद पे ज्यादा कर लिया था तो मैंने अपनी बसाथ से बढ़के एक प्रॉजेक्ट ले लिया लेकिन वो मुझे से हो नहीं पाया तो मैंने क्लाइंट से माज़रत की कि ये मेरे जो अभी के स्किल सेट है उससे बहुत ज्यादा प्रोग्रामिंग थी उस वकट मेरी प्रॉजेक्ट का जो लेवल था तो पिर मैंने ओडेस्ख पर प्रोजेक्ट देखना स्टार्ट किये कि किस पिस lol किसम के प्रोजेक्ट's ओडेस्ट पे आ रहे हैं और कौन सी कैटेगरी में सब से ज्यादा प्रोजेक्ट आ रहे हैं, क् कि जहां पर ज्यादा प्रोजेक्ट आ रहे हैं उसका मतलब है वहां पर प्रोजेक्ट विन करने के चांसेज भी ज्यादा है और वेसली कॉंपिटेशन भी ज्यादा होगा लेकिन चांसेज भी ज्यादा होंगे कि मैं कोई प्रोजेक्ट विन कर पाऊं तो फिर मैंने देखा क कुछ categories जिन में सबसे ज़्यादा projects आ रहे थे उन में एक category थी web development की फिर web development को मैंने further explore करना शुरू किया कि web development में किस किस किसम के projects आ रहे हैं कौन सी technologies के projects आ रहे हैं कौन से ऐसे projects हैं जिन के लिए programming कम चाहिए होती है तो वहाँ पर मुझे मुझे मुफ़िफ चीजे नजर आई उन में सबसे पहले number पे था wordpress उसके बाद था jumla and उसके बाद था drupal इन तीनों पर मैंने काम करना शुरू किया और तीनों की services provide करना शुरू कर दी जूमला को use करते हुए drupal को use करते हुए और wordpress को use करते हुए मैंने clients को websites बना के देना चुरू कर दी कुछ अर्से के बाद मुझे feel हुआ कि मुझे जो है वो wordpress की projects करने में ज्यादा मज़ा आता है क्योंकि उसमें बहुत सारे resources available हैं उसमें templates बहुत ज्यादा मिल जाते हैं उसका code जो है वो easy to understand है उसकी community बहुत बड़ी है in case of any problem उनके पास बहुत बड़े forums हैं उनकी community है वहाँ पे उनका codex है तो मुझे लगा कि ये चीज जो है बहुत ही जबरदस्त किसम की चीज है और जो मैंने projects ज्यादा किये थे वो भी wordpress के ही थे फिर मैंने फैसला किया कि अब मैंने जो भी काम ल wordpress के साथ journey start हुई graduation के बाद मैंने दो साल के लिए job की लेकिन उन दो सालों में मैंने सीखा भी बहुत लेकिन मुझे ये feel हुआ कि job के मुकाबले में freelancing में ज्यादा potential है ज्यादा काम करेंगे तो ज्यादा पैसा आएगा लेकिन ये सिर्फ था जब आप freelancing कर रहे हों अगर किसी company के लिए काम करते हैं तो आपको वही fix salary मिलनी है जो को आपको महीने के end में मिलनी है लेकिन freelancing में अगर आप 10 projects करेंगे तो उसकी earning आपकी different होगी अगर आप 20 projects करेंगे तो उसकी earning आपकी different होगी तो उसके बाद मैंने decide किया कि मैं अब full time freelancing ही करूंगा और wordpress में रहते हुई ही अपना एक नाम बनाऊंगा उसके साथ साथ मैंने government sector के लिए wordpress की course curriculum को भी तरतीब दिया जो के अभी तक 15,000 से ज्यादा students को पढ़ाया जा चुका है और उनमें बहुत सारे students जो है वो बहुत अच्छा earn भी कर रहे हैं wordpress को use करते हुए उसके साथ साथ 2015 में मैंने wordpress meet up पाकिस्तान के नाम से एक initiative का आगाज किया जिसमें specifically लहौर से मैंने उसका start किया जहां पे हम हर महीने wordpress की seminar और workshop मुनकित करते थे पूरे पाकिस्तान में अब wordpress के meet ups होते हैं इसलामाबाद में भी होते हैं फैसलाबाद में भी होते हैं मुलतान में भी होते हैं और कराची में भी होते हैं इसी तरह और different cities के लोग जो हैं वो खुछ से अपने अपने cities में wordpress के हवाले से seminar या meet ups मनकित करते हैं मैं एक नहाय थी छोटे से कस्पिय से तालुक रखता हूँ और computer science में जाने का मेरा कोई भी इरादा नहीं था लेकिन जब मुझे इस सिदारे की तरफ से scholarship मिली तो मैंने university में enroll किया और वहीं से मेरी मेरा तालुक जो है वो wordpress के साथ बना और freelancing के साथ बना और आपको जानके ये खुशी होगी कि ये वही इदारा है जिसकी वज़ा से आप ये डिजी स्किल का कोर्स देख रहे हैं उस वक्त इस इदारे का नाम ICT R&D Fund होता था अब इस इदारे का नाम है Ignite सो मैं भी इसी इदारे की वज़ा से यहां से आपके लिए ये कोर्स लेके आया हूँ और ये बहतरीन सिल्सला ये जबरदस किसम का लर्निंग का सिल्सला ये दूसरों को इंस्पायर करने का सिल्सला ये यू ही इन्शालला चलता रहेगा इस लेसन में हम जानेंगे कि ये वर्डप्रेस का कोर्स किस के लिए है तो इस कोर्स में हमने इसके दो पहलू या दो पार्ट बनाए है पहला पार्ट उन लोगों के लिए है जो के कम्प्यूटर से रिलेटेड नहीं है या उनको computer programming नहीं आती या वो सीखना भी नहीं चाते है ये वाला part होगा no code part इसमें बगहर किसी coding की knowledge के बगहर कोई code की line लिखे हम आपको सिखाएंगे कि आपने wordpress का इस्तमाल करते हुए different किसम की website कैसे बनानी है हम आपको बताएंगे कि wordpress का basic use कैसे करना है wordpress के admin में क्या क्या options होते है और wordpress में teams क्या होते है plugins क्या होते है और different combination of teams and plugins को use करते हुए आपने किसी भी किसम की बहतरीन wordpress की site कैसे बनानी है वो site आपका e-commerce का store हो सकता है वो site एक simple blog हो सकता है वो site एक membership portal हो सकता है वो site एक landing page हो सकता है किसी भी किसम के आपने website बनानी है तो आप इस course के इस part को complete करने के बाद वो website बना सकेंगे बगएर किसी coding की knowledge के उसके लिए आप different plugins यूज़ कर रहे होंगे different page builders यूज़ कर रहे होंगे different themes यूज़ कर रहे होंगे आप different किसम की website बना सकते है अब ये तो हो गया बगएर coding वाला पहलू ये उन सब लोगों के लिए है जो के computer science से तालुक नहीं रखते वो wordpress को सीखना चाते हैं अपनी website खुद बनाना चाते हैं या website design और development की services clients को offer करना चाते हैं वो भी बगएर किसी coding के knowledge के इस course का जो दूसरा पहलू है वो है development से related अब development में हम आपको बताएंगे कि आपने wordpress का theme कैसे develop करना है wordpress का plugin कैसे develop करना है या already existing theme में आपने changes कोई करनी है कोई template आपने change करने है तो वो कैसे करने हैं और जब भी आप wordpress के किसी plugin या किसी theme में कोई change करने के लिए आप जाते हैं तो सबसे पहला question आपको यह होगा कि यह जो part है for example front end पे कोई module नज़रा रहा है कोई part नज़रा रहा है तो सबसे पहला आपके mind में question आएगा कि यह कौन सी file इसे generate कर रही है अगर theme में आपके for example 100 files हैं और आपने कोई मक्सूस हिस्सा उसका customize करना है theme का तो आपको वो मतलूबा file चाहिए होगी कि जिस file में जाके आप उसका code change करें और वहाँ पे आपको changes नज़राएं तो उसके लिए हम आपको wordpress की template hierarchy पढ़ाएंगे कि wordpress में कौन सा हिस्सा किस file से generate होता है उसके साथ साथ अगर आपने wordpress के plugin खुद के बनाने है तो वो भी आपको बताया जाएगा कि wordpress का plugin जो है वो कैसे बनता है या अगर आपके पास एक नहायद खुबसूरत design है लेकिन वो wordpress में नहीं है आप उसको wordpress के team में convert करना चाते हैं तो ये भी आपको पताया जाएगा कि उसको इस team में कैसे convert करना है या आप wordpress की different services देना चाते हैं Fiverr के platform पे, Upwork के platform पे या किसी और freelancing platform पे तो उसमें हम आपको सिखाएंगे कि for example, एक example service क्या बन सकती है कि आप wordpress की migration की services दे रहे हैं wordpress की security की services दे रहे हैं तो migration के हवाले से भी आपको बताया जाएगा कि अगर आपने कोई wordpress की site एक domain से या एक server से किसी दूसरी domain या server पे लेके जानी है तो उसके मुक्तलिफ तरीके क्या होंगे उसको अगर आप plugin के through करना चाहेंगे तो वो कैसे होगा या आपकी case में अगर plugin काम नहीं कर पा रहा for any reason तो आपने उसको manually कैसी एक जगा से उठाके दूसरी जगा कैसे लेके जाना है तो ये course उसके लिए है जिसको programming आती है ये course उसके लिए है जिसको programming नहीं आती तो आप में से किसी ने भी घबराना बिलकुल नहीं है क्योंके हम code के साथ भी काम कर रहे होंगे इस course में और code के बगएर भी काम कर रहे होंगे तो ये कोर्स सब के लिए है आपके लिए है और मेरे लिए है क्योंकि मैं आपको सिखाऊंगा और आपको सिखाते सिखाते कुछ चीजें जो है वो मैं भी सीखूंगा लेकिन आखिर में मैं ये भी बताता चलूँ कि ये कोर्स किस के लिए नहीं है ये कोर्स उसके लिए नहीं है जो कि रातो रात अमीर बनना चाता है ये कोर्स उसके लिए नहीं है जिसको लगता है कि मैं आज काम शुरू करूंगा या करूंगी और उपर से पैसों की जो है वो बरसाद शुरू हो जाएगी क्योंकि अगर आप हार्ड वर्कर हैं तो यह कॉर्स आपके लिए है लेकिन अगर आप शॉर्ट कर्स की तलाश में हैं अगर आप चाहते हैं कि काम ना करना पड़े और स्किल ना सीखनी पड़े और फिर भी जो है वो पैसे असमान से टबक ना शुरू हो जाएं तो यह कॉर्स आपके लिए बिलकुल नहीं है यह कॉर्स आपके लिए है अगर आप हार्ड वर्कर हैं फिर रिगार्ड लेस के आपका तालूप कम्प्यूटर साइंस के शोबे से है या नहीं है क्योंके बगार कोड के आप एक वर्डड प्रेस के बहतरीन किसम के आर्टिस्ट बन सकते हैं आपके पास आर्ट होगा कि आप डिफरन्ट प्लग इन्स और थीम्स के कॉम्बिनेशन को यूज करते हुए किसी भी किसम की वेबसाइट बना लेंगे वर्डड प्रेस पे लेकिन अगर आपके पास प्रोग्रामिंग स्किल्स हैं या आप विलिंग हैं कि आप उनको सीख लेंगे तो आप WordPress के developer बन सकते हैं, front end developer बन सकते हैं, back end developer बन सकते हैं या आप दोनों सीख के आप WordPress के pull stack developer भी बन सकते हैं इस module में हम जानेंगे कि इस WordPress के course को DigiSkill के platform से complete करने के बाद आप क्या कर सकते हैं तो जी इस course के हमने तीन हिस्से बनाए हैं सबसे पहला हिस्सा है installation और introduction का installation और introduction में हम आपको बताएंगे कि WordPress को आपने अपने computer पे install कैसे करना है और उसके भी हम आपको different तरीके बताएंगे कि आपने different तरीकों से WordPress को अपने computer पे install कैसे करना है उसके बाद installation जब complete हो जाएगी तो हम WordPress का एक complete overview लेंगे कि WordPress जो है वो कितना जबरदस्त किसम का software है और इस पे आप किस किस किसम की websites बना सकते हैं तो WordPress की full capacity जानने के लिए सबसे पहले हम उसके admin का overview लेंगे कि WordPress के admin में हम login करेंगे और उसमें देखेंगे कि किस किस किसम के options उसमें मौजूद हैं वर्डप्रेस में menu कहां से add होता है तो WordPress के admin पैनल का complete overview दिया जाएगा कि आप posts कैसे बनाते हैं आप page कैसे बनाते हैं पोस्ट और page में difference क्या होता है WordPress में cate nourries कैसे बनती हैं WordPress में teams कैसे इंस्टॉल होते हैं में plugins कैसे install होते हैं WordPress को update कैसे किया जाता है WordPress में कोई चीज आपने import करनी है तो वो कैसे होगी और WordPress से कोई चीज आपने export करनी है तो वो कैसे होगी installation और overview के पार्ट के बाद एक customization का पार्ट है customization में आप जानेंगे WordPress में जो आप नए features add करते हैं जो features उसमें available नहीं है और example custom post types कैसे बनाते हैं कोई products कैसे बनाते हैं उसमें नई plugins install कैसे करते हैं अगर कोई आपने plugin install किया हुआ है या team install किया हुआ है तो उसमें अगर आपने layout में changes करनी है तो वो आप changes कैसे करेंगे और एक्जेंपल आपने WordPress को use करते हुए कोई e-commerce store बनाना है तो उस store बनाने के लिए आपको किन किन tools या plugins की जरूरत होगी वो आपको बताया जाएगा अगर आपने अपनी website को SEO friendly बनाना है तो उसके लिए आपको बताया जाएगा कि कौन कौन से आपने plugins यूज़ करने हैं आपने अपनी website को सेक्यूर रखने के लि membership website बनानी है WordPress पर अगर आपने कोई LMS बनाना है WordPress पर तो वो आपको बताया जाएगा कि कौन कौन से plugins मार्केट में उस चीज़ के लिए अविलेबल हैं और आप उनको किस तरह जो है वो configure कर सकते हैं अगला जो पार्ट तीसरा है वो है development का अब development में दो तरह की चीज़ें आ जती है एक है आपका team development और उसके बाद है plugin development team development में आपको बताया जाएगा कि WordPress का आपने जो है वो team एक कैसे बनाना है आपके पास एक HTML की निहायत ही खूबतुरत website है लेकिन आप उसको WordPress पे देखना चाते हैं तो आप उसको WordPress पे जो है वो कैसे convert करेंगे आपको इंतहाई अ आसान तरीकी से बताया जाएगा कि आपके पास एक HTML की website है उसको आप WordPress में जो है वो कैसे transfer करेंगे किसी भी website पे change करने से पहले अगर कोई developer किसी website में कोई expert किसी website में change करना चाहता है तो सबसे पहला उसके mind में आता है कौन सा part किस file से generate हो रहा है अगर आपको यह पता चल ज है चेंज करना नहायत जो है वो असान हो जाता है तो उसके लिए हम आपको पढ़ाएंगे team hierarchy, team hierarchy आपको बताएगी कि WordPress की different templates क्या होते है, home page कहां से generate होता है, sidebar कहां से generate होता है, widgets जो है वो आप कैसे place करेंगे, menu कैसे आता है, archive page जो है उसका template कैसे बनेगा, single page का template कैसे different layout आपने कैसे देनी है, तो team hierarchy पढ़ने के बाद आपको complete understanding होगी कि WordPress के किस page का कौन सा part किस file से जो है वो generate हो रहा है, तो इस course में हम basic installation से लेके deployment तक, उसकी speed optimization, उसकी security, WordPress की website का every expect जो है वो हम इस course में जो है वो cover करेंगे.